हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y hundred Android mobile phone में आप जो है नोटिफिकेशन मेथड सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन मेथड सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का, इसे आपको सेलेक्ट करना है। अब आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये स्टेटस बार, स्टेटस बार पे सिलेक्ट करना है। अब आपको स्टेटस बार के इस पेज में आपको नोटिफिकेशन मेथड का ये ऑप्शन मिल जाता है, इसे आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर नोटिफिकेशन मेथड का एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको जो है ना ये तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है नोन का, ठीक है। नोन पे सिलेक्ट करने से पहले मैं आपको ये ये बता देता हूँ ये सेटिंग काम कैसे कर, करती है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल फ़ोन के सबसे ऊपर ये स्टेटस बार में जो नोटिफिकेशन यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। सेटिंग ऐप का एक नोटिफिकेशन आया हुआ है, ठीक है। तो जो भी आपके नोटिफिकेशन आते हैं, जिस ऐप का नोटिफिकेशन आता है ना, उस ऐप का आइकन आपको शो होता है ऊपर की साइड में, या फिर नंबर शो होता है, ठीक है, काउंटिंग में। तो यहाँ पर जो है ना ये जो आइकन आपको शो हो रहे हैं ना नोटिफिकेशन के, ये यहाँ से हट जाएंगे। ये देखिए मैं इसे नोन पे सिलेक्ट कर लेता हूँ तो देखिए वो आइकन यहाँ से हट गया है। अगर कोई भी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन में आएगा ना तो आपके स्टेटस बार में उस नोटिफिकेशन का आइकन दिखाई नहीं देगा, ठीक है। ये सेटिंग जो है ना नोटिफिकेशन मेथड सेटिंग डिसेबल करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके Vivo Y hundred Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ना ये नोटिफिकेशन मेथड सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में टाइप करना है नोटिफिकेशन मेथड, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको पूरा यहाँ पे टाइप कर देना है इस तरीके से, ठीक है। तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा नोटिफिकेशन मेथड का, इसे आपको जो है सिलेक्ट करना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है ना डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।